गुड डे एवरीवन, मैं हूं सुरुचि बजाज के ग्रुप कॉर्पोरेट कम्युनिकेशंस टीम से, और जैसा कि हमने वादा किया था आपसे, हम आप पहुंचे हैं Sikar. So I am very excited क्योंकि Sikar में हमारे साथ मौजूद है राखी जी, जो यहाँ पर Bajaj Foundation की टीम का पूरा कारभार संभालती है।
नमस्ते। नमस्ते जी।
नमस्ते।
अ, आशा करती हूँ कि आपका ये सफ़र बहुत अच्छा है और हमें बहुत खुशी हुई कि आपने यहाँ पे, आप यहाँ पधारे हैं।
जी।
और साथ ही आ, मेरे टीम मेंबर्स जो है, हम लोग सभी साथ में हैं, जेकेबीटी के टीम मेंबर्स, राकेश जी जो अकाउंट सेक्शन में हैं, देवव्रत सिंह जो वाटर रिसोर्स डेवलपमेंट मैनेजमेंट पे काम करते हैं, श्री गजेंद्र सिंह जी है जो एमआईएस ऑफिसर है, Shri Manoj Sen agriculture marketing officer है, श्री प्रशांत साटोने जी है जो डिज़ाइन फॉर चेंज का कार्यक्रम भी देख रहे हैं और दातारामगढ़ ब्लॉक में भी वो कार्य संचालन कर रहे हैं।
जी।
साथ में श्री संजीव यादव जी है जो हमारे यहाँ पे प्राकृतिक खेती का काम देख रहे हैं और इसी के साथ धोत ब्लॉक का भी संचालन कर रहे हैं।
जी।
Sikar का अगर आप सफ़र देखेंगे, Jamnalal Kaniram Bajaj Trust जब भारत स्वतंत्र भी होने का हुआ नहीं था तब से बजाज परिवार Sikar में कार्यरत है। Sikar में अगर हम देखते हैं तो पानी की बहुत किल्लत है और इसे कह, कहा जाता है कि डोर ऑफ सहारा डेजर्ट, जहाँ पे हम देखते हैं कि पानी के, पानी में बहुत ज़्यादा फ्लोराइड है, क्लोराइड है, जिससे कि जो लोग हैं और फसलें हैं उनको काफ़ी नुकसान होता है।
ओके।
जो बोन्स, जो हमारी हड्डियाँ हैं वो कमज़ोर हो जाती हैं, दांत, दांत भी कमज़ोर हो जाते हैं। साथ ही जो है, जो अवाइल, जो उप-, उपयुक्त पानी है, जो उपलब्ध पानी है वो भी पीने लायक नहीं है। अगर हम चाय बनाते हैं तो वो फट जाती है गांव में। तो जब हमने लोगों से बात की, जब हमारी टीम लोगों के बीच गई, मीटिंग हुई, लो, लोगों के साथ में आपसी में, आपस में बातचीत हुई है, तो फिर हमने ये जाना कि जो हमारा पानी है, जो वर्षा जल हमें मिल रहा है, जो जिसमें कोई केमिकल नहीं होता है, तो फिर हम लोगों ने सोचा कि क्या हम उसको संवर्धन करके वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर्स के द्वारा उसे कलेक्ट करें और क्या उसे हम पीने में उपयोग में लाया जा सकता है। फिर हम लोगों ने वाटर टेस्टिंग भी कराई है और इसी के साथ आज हम लोगों ने करीबन साढ़े तीन हज़ार के ऊपर हम लोगों ने वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर्स दातारामगढ़ में, फतेहपुर में, कुल दस ब्लॉक में हम लोगों ने इसका कार्य किया है। इस साल Sikar हम पूरा बारह ब्लॉक में हम लोग कार्य कर रहे हैं। इसी के साथ में अगर हम ज़मीन में देखते हैं तो पूरे फूड चेन में जो है केमिकल्स आ चुके हैं, जो हमारे हेल्थ के लिए और देश के, देश के निर्माण के लिए बिल्कुल हानिकारक है।
तो हम लोग ये फोकस कर रहे हैं कि कैसे हम प्राकृतिक खेती को बढ़ावा दें, कैसे हम किसानों को प्रेरित करें कि ज़्यादा से ज़्यादा वो प्राकृतिक खेती अपनाकर अपना जीवन सफल बनाएं। जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है उसको हम कैसे कम करें ताकि किसान, जो हम बात कर रहे हैं कि किसानों का इनकम बढ़े, उसके ऊपर हम लोग फोकस कर रहे हैं।
हम्म। जी।
साथ ही जब उत्पादन होता है तो किसानों के सामने सबसे बड़ी समस्या होती है कि इसको मार्केटिंग कैसे करें।
हम्म।
तो मार्केटिंग के लिए हम लोग नाबार्ड के साथ में Farmer प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस भी इस्टेब्लिश किए हैं, जिसका बहुत अच्छी तरीके से हम लोग मार्केटिंग किसानों के साथ, किसानों किसानों को बा, बाज़ार से सीधे हम लोग कनेक्ट कर रहे हैं ताकि खेत से सीधा माल ग्राहक के पास जाए और शुद्ध माल जाए जो केमिकल फ्री हो, जिससे हमारा देश स्वस्थ स्वस्थ रहे, जो आगे की पीढ़ी है वो भी स्वस्थ निर्माण हो।
हम्म। हम्म। जी।
इसी के साथ में जो हम लोग मिट्टी के प्रदूषण की बात कर रहे हैं, मिट्टी स्वस्थ करने के लिए भी प्राकृतिक खेती बहुत बड़ी बहुत बड़ा रोल ये प्ले करता है।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात है कि अभी हम लोग देखते हैं कि एलपीजी सिलेंडर जो है ग्रामीण क्षेत्र में बहुत बहुत महंगाई है, तो दीन बंधु Biogas जो है जिसको हम लोग प्रमोट कर रहे हैं, दीन बंधु Biogas से सबसे बड़ी बात यह होती है कि किसान अपना ईंधन वो खुद निर्माण कर सकता है घर पे।
हम्म। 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 हम्म।
इसी के साथ में जो उसकी Biogas की जो स्लरी निकलती है, जो तो वो स्लरी खेत में वो उपयोग करके अपना उत्पादन भी बढ़ाता है।
हम्म। हम्म।
तो ये दीनबंधु Biogas के बहुत सारे फ़ायदे हैं। साथ ही जो महिलाएं जो चूल्हे के ऊपर खाना बनाती थी, जिससे आँखों के ऊपर आँखों में तकलीफ़ होती थी या उनके श्वास नली में भी तकलीफ़ होती थी, उससे भी उन्हें बहुत छुटकारा मिला है उन चीज़ों से, और आज वो अपने घर में खुशी-खुशी खाना बना सकती है एक क्लीन एटमॉस्फेयर में।
हम्म। जी। तो जैसे कि आपने बताया काफ़ी सारे प्रोग्राम्स हैं, Biogas हो, WaterRecharge हो या फिर डीएफसी हो, डिज़ाइन फॉर चेंज, जहां बच्चों को प्रोत्साहित किया जा रहा है। इसके अलावा सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं और तो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ। अभी आप फार्म पर आज हमें लेकर जाने वाले हैं। हम एक्चुअली खेतों में किसानों से मिलने वाले हैं। यहाँ पर हमारा एक शेड्यूल बनाया है राखी जी ने, तो आपको भी ज़रूर मिलवाएंगे हमारे किसान भाइयों से जिनको काफ़ी फ़ायदा हुआ है Bajaj Foundation से जुड़ने के बाद।
जी,
So thank you Rakhi ji, looking forward.
thank you very much.
तो हम आप पहुँचे हैं Sikar के सूलियावास गांव में गणपत लाल जी के घर, जो कि हैं एक Aatmanirbhar Farmer और जो इंडियन इंडिजीनियस सीड्स का उपयोग करके काफ़ी सारा इन्होंने अपना खेत तैयार किया है। बहुत ही बड़े खेत हैं इनके, जहाँ पर ये सारी सब्जियाँ, फल, गेहूँ, बाजरा सभी कुछ उगा रहे हैं।
तो ये हैं गणपत लाल जी के लहलहाते खेत और ये है इनका किचन गार्डन जहाँ इनके घर की महिलाएं काफ़ी मेहनत करके ये सब्जियां उगाती हैं। बताइए आपका नाम?
मेरा नाम सुनीता देवी है और मैं यहाँ से सब्ज़ी तोड़ती हूँ हमेशा।
जी। जी।
ये हमारे खेत से काम करते हैं सारे काम और हम किचन में इसको इस्तेमाल करते हैं।
हम्म हम्म।
हमेशा ताज़ा सब्ज़ी तोड़ के ले जाते हो और ताज़ा ही खाते हैं और हमने सारी तरह की सब्ज़ी बोई हुई है।
जी। हम्म।
बाज़ार से किसी प्रकार की सब्ज़ी नहीं लाते।
अच्छा, तो ये है इनका Aatmanirbhar परिवार जो कि सारी सब्जियां यहीं पर इनके किचन गार्डन में उगाते हैं।
हाँ। हाँ।
आपका नाम बताइए?
मेरा नाम संजू देवी है।
जी, आप?
हम रोज़ ये सब काम करते हैं खेती का और ताज़ा सब्ज़ी तोड़ के ताज़ा ही बनाते हैं।
हम्म।
बाज़ार की सब्ज़ी नहीं लाते हैं हम।
हम्म।
हाँ और हम दिन भर गाय ढांडू ये गोबर का ये मतलब सारा काम करते हैं।
सारा काम।
हम्म।
हाँ।
तो कौन-कौन सी सब्जियां अभी आपने उगाई है यहाँ पर?
ये भिंडी है, प्याज है, गोभी है,
करेला है।
करेला है,
अच्छा, तो आपको सबसे ज़्यादा कौन सी सब्ज़ी पसंद आती है?
फली है। भिंडी की सब्ज़ी है हमारी पसंद।
हाँ, और आपके घर में बच्चे भी हैं दो?
हाँ बच्चे हैं।
हाँ दो बच्चे हैं हमारे लिए, उसके लिए हमें
आपकी दो बच्चियां हैं।
और
जल्दी टिफ़िन बनाते हैं सवेरे उसे स्कूल भेजने के लिए जल्दी जगाते हैं उसे।
हाँ। हाँ।
फिर वो घर का काम करते हैं, अपने पतियों के लिए खाना बनाते थे किचन से।
हम्म।
किचन में सारा सब्ज़ी ऐसे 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 ले जाते हैं।
तो मतलब आपको बाहर सब्जियां लेने तो जाना ही नहीं पड़ता,
जाने नहीं जाते हैं, हम बाहर का खाना
नहीं नहीं जाते बाहर की
तो आपका
खाते हैं।
सब्ज़ी।
समय भी बच जाता है।
हाँ।
हाँ बाहर की सब्ज़ी तो लाते ही नहीं है।
जब बनाते हैं तभी तोड़ के ले जाते हैं।
सुबह जल्दी उठ के बच्चों को तैयार करते हैं या ताज़ा सब्ज़ी तोड़ के ही बनाते हैं।
तो आसपास के लोग भी काफ़ी आपको पूछते होंगे कि कैसे आपने इतना बड़ा गार्डन तैयार
हाँ।
हाँ
किया।
बहुत।
पूछते हैं और आसपास के लोग लेके भी जाते हैं सब्ज़ी यहाँ से।
हाँ।
हाँ।
और जो हम हाँ।
तो काफ़ी अच्छा लगता होगा आपको।
हाँ अच्छा लगता है।
हम्म।
और ऐसे बाहर की दवाई ववाई भी नहीं देते हैं, गोबर वोबर यही है, घर का खाद यूज़ करते हैं।
अमृत। हम्म।
हाँ।
जीवामृत यूज़ करके आप अपने
हाँ।
हाँ।
खेतों को एकदम अ, फसल को तैयार रखते हैं।
हाँ भैंस गाय और ये बकरी भेड़ रखते हैं ना,
हाँ।
हाँ।
उनका गोबर हम बना लेते हैं और
हम्म।
तो यही काम में लेते हैं।
उसको ये खेती में काम में लेते हैं।
हम्म। तो अच्छा।
इसलिए हमारी फ़सल भी अच्छी होती है और कोई बीमारी भी नहीं होती है।
हम्म। जी।
इसीलिए।
और सारी बीज भी आपने काफ़ी सारे अभी हम देखेंगे।
हाँ हम बीज हम घर से इसी का उगा कर इसी का इस्तेमाल कर लेते हैं।
हम्म।
घर का ही बीज बना के बोते हैं, बाहर से नहीं लाते हैं बीज।
हम्म। तो हम ज़रूर देखेंगे इनके जो बीज बैंक भी इनका है जो कि इन्होंने तैयार किया हुआ है। हम गणपत लाल जी से पता करेंगे कितने सारे बीज हैं जो हम आपको दिखाना चाहते हैं। तो चलिए उसकी तरफ चलते हैं। तो गणपत लाल जी का किचन गार्डन तो हमने देख लिया, चलिए अब उनसे बात करते हैं उनकी इंडिजिनस सीड्स के बारे में जो इन्होंने बीज, अ, यहाँ पर सब हमें दिखाने के लिए बहुत ही अच्छी तरह से रखे हुए हैं। तो चलिए, राम राम गणपत लाल जी।
राम राम सा है, राम राम सा है, राम राम।
जी, तो बताइए कितने सारे यहाँ पर बीज आपने सब हमें बताने के लिए रखे हैं?
देशी बीज बहुत हैं, इकट्ठे किए हैं।
देसी बीज।
मतीरो भी है, काकड़ी भी है, काचरा भी है, प्याज भी है, मोट भी है, मूंग भी है, बाजरो भी है, गुआर भी है, तिल भी है, गेहूँ भी है, धनिया भी है, पालक भी है, बहुत सारी चीज़ें।
हम्म। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ अपने खेतों पर उगाते हैं?
वहाँ खेत पे उगाते हैं और वो अच्छी चीज़ मेरे को मिल गई कहीं तो वहाँ से लेके आता हूँ मैं और घर पे उगा के दूसरे किसानों को देता हूँ।
जी। हम्म। जी, कितना बड़ा खेत है आपका यहाँ?
हाँ, मेरे पास में तो कुल मतलब साढ़े चार बीघा है, उसमें से करीबन एक सवा बीघा तो मकान बना लिए, बाकी भी बची हुई है।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तीन बीघा तो तीन बीघा मैंने नींबू के पेड़ लगा रखे हैं।
हम्म। अच्छा, तो ये सब कुछ यहीं पर और भी नए नई नई बीज भी आप लाते हैं कहीं से और वो भी फिर आप उगाते हैं?
हाँ, यहाँ पे पैदा करने अच्छे बीज मिल गए तो मैं वहाँ से लेके आता हूँ, फिर पैदा करता है और दूसरे किसान को देता हूँ और किसान मेरे को देता।
हम्म। हम्म। जी, तो ये प्रेरणा कैसे मिली आपको कि इस तरह से आप किचन गार्डन Aatmanirbhar?
ये अभी क्या हुआ कि मैं एक दिन गांव में गया तो अटल सेवा केंद्र में Bajaj Foundation की मीटिंग हो रही थी, तो उसमें गया तो उन्होंने बताया कि ऐसे ऐसे बीज काम में लो और देसी खाद काम में लो, जीवामृत हुआ,
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म।
नीम अस्त्र हुआ, ऐसी चीज़ें काम में लो।
हम्म। तो आप बनाते हैं खुद नीमास्त्र, आपको पता पूरा आ, कैसे बनाना है और कैसे इस्तेमाल करना है, सब आपको वहाँ पर आ, ट्रेनिंग में पता चला।
हाँ, खुद ही बनाते हैं हम तो। हाँ सर, हाँ हाँ हाँ, ट्रेन हाँ, ट्रेनिंग दी।
जी, जी।
तो उसी के बाद में मैं आया घर पर, घर पे आके जो है कि जहर खाने से देसी चीज़ उगा के खाएंगे तो अच्छा है।
हम्म, हम्म। जी। तो कितने साल से मतलब आपने ये NaturalFarming शुरू की है?
ये NaturalFarming कम से दस पंद्रह साल हो गए, तो उसी में कर रहा हूँ।
अच्छा। तो फिर बहुत फ़ायदा हुआ उससे आपको।
हाँ, फ़ायदा हुआ और सारी चीज़ें उगाता हूँ मैं, यानी भिंडी हुई, टमाटर हुआ, बैंगन हुआ, गोभी हुई, गेहूँ हुआ, चना हुआ, ये सब चीज़ें उगाता हूँ।
हम्म, हम्म। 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 हम्म।
जो चीज़ हमको चाहिए कैसे उपाड़ी और काम में ले लेते हैं और जहर से बच जाते हैं।
जी। हम्म, तो मतलब बिल्कुल आपको बाजार जाने की ज़रूरत नहीं, बिल्कुल Aatmanirbhar किसान हैं आप।
हाँ, बाजार जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, आत्म Aatmanirbhar किसान।
<laughs>
देसी बाजरा भी उगा रखा है, उसकी हाइट है ये सोलह फुट है।
अच्छा, दिखाइए।
हाँ, ये देखो सोलह फुट की हाइट है, देखो ये देखो
हम्म।
सोलह फुट हाइट है,
हम्म। तो उतना ऊपर बाजरा लगा हुआ है, मतलब ये काफ़ी कम देखने को मिलता है, देसी बाजरा 16 फुट का।
सोलह फुट का है।
हाँ। और ये पूरा
तो इसे क्या तो सीटे तो से बाजरा निकाल लेते हैं और बाकी ये जो बची हुई इसको मतलब भैंसों के लिए, गायों के लिए चारा बनाते हैं।
जी। हम्म। तो ये थे गणपत लाल जी जिनसे हमने बात की। इनका पूरा परिवार भी इनका, अ, यहाँ बहुत खुश है क्योंकि सभी Aatmanirbhar है यहाँ पर और सभी कुछ घर पर ही बनाते हैं। और आप पीछे देख सकते हैं बोरे भी भरे हुए हैं यहाँ पर सब्जियों से, जो ये लोग बाहर भी, अ, दूसरे किसानों की मदद भी करते हैं, बाहर बेचा भी जाता है।
हाँ, बेचते भी हैं और ये देसी है पूरा।
हम्म।
देसी जैसे ये खाद बनाते हैं ना हम निमास्त्र और जीवास्त्र, उनसे ही ये पैदावार करते हैं हम।
जी। हम्म हम्म।
इनसे अच्छी होती है पैदावार और अच्छा फल बनता है इनसे, जिनसे हमें हमें भी फ़ायदा और हमारे शरीर को भी फ़ायदा होता है।
हम्म।
और सब लोग हम खेत का काम में हाथ बटाते हैं और ये हमारी फैमिली है। इनमें माता जी, ये मेरी चाची, भाभी, ये मेरे घर वाले, वो चाचा जी, ये सब हमारा परिवार है।
हम्म। जी, चलिए बहुत अच्छा लगा आप लोगों से मिलकर।
ताके चोरे मारे जे बल सये मोरे छोट्या नारेल पुजारा के वो गोगल दो पे बल सये ओ बसेन सेरो।
Sikar में हमने Bajaj Foundation की ओर से काफ़ी सारे WaterRecharge स्ट्रक्चर्स बनाए हैं, जिनके चलते यहाँ पर पानी की समस्या में काफ़ी मदद हुई है। काफ़ी सारे लोग भी हमारे साथ मौजूद हैं, गांव के लोग।
मैं पंडित राकेश कुमार शर्मा यहीं का रहने वाला हूँ और ये Bajaj Foundation की ओर से जो जल संग्रहण रिचार्ज किया जा रहा है आसपास में, मैंने भी देखा है, बहुत अच्छी योजना है।
अच्छा। हम्म, हम्म।
मैं इस संस्था को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। और जल स्तर जो है हमारे आसपास में बहुत ही नीचे जा रहा है, बरसात भी कम हो रही है और भी कम है। तो ये जो रिचार्जेबल बनाया है आप लोगों ने और जो बना रहे हैं, इसका बहुत ही अच्छा फ़ायदा है। हमारे यहाँ सार्वजनिक कुआं है, उसका काफ़ी जल स्तर नीचे चला गया, तो हम गांव वालों ने मिलकर जो गांव का पानी आता है बरसात में, उसमें भी एक रिचार्जेबल बनवाया है, तो जाता है, तो उसके पास में जो ट्यूबवेल है उसका पानी में काफ़ी सुधार हुआ है। पहले मोटर चलती भी नहीं थी, एक एक दो दो घंटे में पानी छोड़ देती है, अब पानी अच्छा आ रहा है। और ये जो बनाया है, इससे भी मैं उम्मीद करता हूँ कि हम लोगों को पीने के पानी के लिए, रिचार्जेबल के लिए ये सक्सेस होगा। ये आपकी योजना बहुत अच्छी है और मैं फाउंडेशन को यही विश्वास दिलवाता हूँ कि हमारा जो सहयोग रहेगा गाँव वासियों का, वो सहयोग हम देते रहेंगे और आप लोग ऐसे जो करते रहें, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद है।
क्या उम्मीदें हैं आपकी?
हमारी इच्छा बहुत ज़ोरदार है, ये काम बहुत सफल हो जाएगा इसका। अरे मेरा भी अच्छा होएगा और पानी के लिए अच्छी व्यवस्था ज़ोरदार है।
हम्म, हम्म।
और, और ट्यूबवेल बाकी त्यार खत्म हो जाती है, अब वो पानी रिचार्ज हुआ मगर पानी भी पाछो फैलो और बहुत अच्छा काम करे।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
बजाज वाला मखो भी सहयोग करियो, मैं भी आपको वैसा सहयोग कर रहा।
ये जल समिति बनाई है हमने ये, और हमारे सामूहिक गठित है और सामूहिक गठित के मायने जिया सात आदमी में ले मिलिया एक मायने वो एक सामूहिक बनाया, मतलब की समिति बनाई है।
हम्म। हम्म। जी।
तो इस समिति के मायने भी वो आपने वो जल ग्रहण को पॉइंट बनाया मतलब रिचार्ज।
हम्म, हम्म। जी जी। Thank you so much. आप लोगों के सहयोग से ही आगे भी हम यही कोशिश करेंगे कि Sikar के साथ साथ पूरे Rajasthan में ये रिचार्ज स्ट्रक्चर्स सेटअप हो सके और सबकी पानी की समस्या दूर हो सके। तो अभी जो WaterRecharge स्ट्रक्चर हमने देखा उसका पानी इनके खेतों में भी आ रहा है। हमारे साथ ठाकुर जी मौजूद है जो बताएंगे कितने बड़े खेत हैं इनके, एकदम खिलखिलाते हुए।
हाँ हाँ, बहुत अच्छा है और बहुत अच्छी व्यवस्था कर मिली है कि बच्चा के लिए फड़कादार और आया गया के लिए सब व्यवस्था अच्छी जोरदार कर मिली है।
हम्म, कितने बड़े खेत हैं आपके, क्या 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 उगा, उगाते हैं यहाँ पर?
और ये आठ दस बीघा ज़मीन है, पर उसमें तो ये दो तीन बीघा में भी कर मिला है।
हम्म,
तो ये केला केड़ा का, पपीता का, बो अब फैमिली बोर आवा बाखा, बोरा का, बील का, केला का, ये पेड़ लगा रखा है।
हम्म, हम्म,
और फूल वगैरह का पेड़ भी साइड का में लगा।
तो जाए उस पर भी आप लोगों को बताते रहते हैं।
ले मैं तो हम खुद भी बीज को इसको पौध करते हैं, यहाँ पर खुद ही लगाते हैं और खुद ही बनाते हैं।
जी।
बाजार में को लो अट्ठे ही बना लिया बताओ।
हम्म हम्म हम्म
और अपना पौधा को तमाशा मादा पड़ोसी दे ले जाओ ले जाओ तो ना ले जाओ तो अपना लगा दिया।
हम्म हम्म,
बाहर पपीता का पेड़ लगाया, एक सौ दस पेड़ लगाया, अठे पौध बनाई, लोग लेगा भी खूब, तो लगाया भी खूब, पर बाहर थोड़ी सर्दी में बढ़ गए, गैल सर्दी पड़ी ना बेम लगा लिए बैठे ले बैठे पारी पार लगाया रहा, बस सर्दी में गिर गया।
अच्छा। हाँ। हम्म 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 हम्म। चलिए, कितना बड़ा परिवार है आपका, कौन कौन रहते हैं?
खूब खूब परिवार है हमारा। परिवार में भाई है, भतीजे है, भौजाई है, बुआ है, पोता है, पोता है, खूब परिवार भरे हुआ।
हम्म। तो सब अ, इतने अच्छे फलों का, नेचुरल फलों का ल- मज़े उठाते हैं।
हो हो खूब उठाते हैं। मैं तो खिया बोले मैं तोड़ तोड़ के ले जाते, बोले हम ले के दादो काय कैसी ले जावा।
हम्म हम्म हम्म।
<laughs> हाँ।
चलिए, धन्यवाद हमसे बात करने। वेल, ये तो था आज का दिन जहाँ पर हम काफ़ी सारे किसानों से मिले हैं, लेकिन अभी यहाँ की कहानी ख़त्म नहीं हुई है। Sikar में और भी कई सारे किसान हैं, कई सारे लोग हैं जो अपनी कहानी हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं। तो अगले हफ्ते हम दोबारा मिलेंगे कई और स्टोरीज़ के साथ जो कि आपको भी इंस्पायर करें। Thank you.